इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है EaseUS MobiMover ने, जिसकी मदद से आप कर सकते हो अपने आईफोन का कंप्लीट कंटेंट मैनेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटेंट मैनेजर आपको इस सॉफ्टवेयर में मिलता है, जिसकी मदद से अपने पीसी या मैक पे बैठे बैठे अपने आईफोन का सारा डेटा, सारे मैसेजेस, कॉन्टैक्ट्स, एप्लीकेशन, हर चीज़ को यहीं से मैनेज कर सकते हो। इसी के साथ दोस्तों इसमें आता है Phone टू पीसी या मैक का ट्रांसफ़र ऑप्शन, जिसकी मदद से अपने फ़ोन का सारा डेटा अपने पीसी में ट्रांसफ़र कर सकते हो। सिमिलरली मैकबुक से या पीसी से फ़ोन पे डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए भी इसके अंदर प्रोविजन है। और इसी के साथ इसमें आता है Phone टू Phone ट्रांसफ़र। अभी आप में से काफ़ी सारे लोग नया आईफोन 12 लेंगे तो यहाँ पे जिस तरीके से आप देख रहे हो आईफोन SE से मैं आईफोन 12 में सारा डेटा जो है ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो बहुत ही ईजिली और कन्वीनियंट तरीके से ये सॉफ्टवेयर की मदद से आप अपने पुराने आईफोन से नए आईफोन 12 में सारा डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हो। EaseUS movie maker का चल रहा है 60% डिस्काउंट ऑफर 1 ईयर और लाइफ टाइम अपग्रेड्स। अगर आप लेते हैं तो आपको 60% डिस्काउंट मिल जाता है सॉफ्टवेयर पे। और इसी के साथ buy one get one free offer है, जहाँ पे EaseUS MobiMover download करने पे आपको मिलता है free iPhone ringtone maker software. तो इसकी मदद से बेहतरीन रिंगटोन्स अपने आईफोन पे बना के इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों सॉफ्टवेयर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करके चेकआउट जरूर कीजिए। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील। एप्पल ने रिलीज किया iOS 15 का beta 4, developer beta 4, public beta 4, same software है। यहाँ पे मैं आपको जो है इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ और काफ़ी बड़ा अपडेट है, 1.21 GB का अपडेट है और इसमें फीचर्स भी जो है काफ़ी ज़्यादा एप्पल ने दिया है, चेंजेस भी काफ़ी ज़्यादा जो है एप्पल ने इस वाले अपडेट में किया है। तो आइए दोस्तों चेकआउट करते हैं कैसे ये अपडेट, क्या आपको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए और इसमें क्या क्या नए फीचर्स आपको देखने मिलते हैं। Update Size जो मैंने आपको बताया दोस्तों 1.21 GB का, ये अगर iOS 15 के बेटा 3 से आप अपडेट करेंगे तो यहाँ पे ये देखने मिलेगा। अगर आप बेटा 2 पे हो या iOS 14 से जा रहे हो iOS 15 पे, तो आपको 4-5 GB का अपडेट जो है वो देखने मिल सकता है। इसके बाद देख लेते हैं दोस्तों पुराना बिल्ड नंबर, तो यहाँ पे उसके एंड में E था, अवेलेबल फ्री स्पेस था 32.64 GB बेटा 2 पे और Modem Firmware था 2.07.01। और अभी बेटा 4 करने के बाद जो है यहाँ पे बिल्ड नंबर के एंड में G है, अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो स्लाइटली घटा है पर 36 GB के आसपास ही है। और यहाँ पे एक नया Modem Firmware जो है हमको देखने मिलता है 2.08.01। अब यहाँ पे दोस्तों चेंजेस और नए फीचर्स क्या क्या आए हैं इस वाले अपडेट में वो चेकआउट करते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पे चेंज आया है वो आपको देखने मिलेगा सेटिंग्स में नोटिफिकेशन का आइकन। यहाँ पे एक नया नोटिफिकेशन का जो है आइकन आपको देखने मिल जाता है और नोटिफिकेशन के अंदर भी एक चीज़ जो है एप्पल ने यहाँ पे ऐड किया है, वो है स्क्रीन शेयरिंग के नोटिफिकेशन। तो अगर आप स्क्रीन शेयर करते हो तो उसके नोटिफिकेशन जो है वो भी आपको देखने मिलेंगे। और यहाँ पे साफ तौर पर लिखा है allow notifications while using share play और स्क्रीन मिररिंग। अगर आप शेयर प्ले यूज़ कर रहे हो यानी कि फेस टाइम के जरिए से आप अपनी स्क्रीन शेयर कर रहे हो किसी और के साथ या फिर स्क्रीन मिरर कर रहे हो अपने टीवी वगैरह पे, तो आपको अलाउ करना है या नहीं करना है नोटिफिकेशन, वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑन रखेंगे तो टीवी पे स्क्रीन शेयर करेंगे या किसी और डिवाइस पे तो वहाँ पे नोटिफिकेशन भी आपके आएंगे। तो अगर आपको कोई काम करना है, किसी को प्रेजेंटेशन देना है, तो स्क्रीन शेयरिंग के नोटिफिकेशन को आपको ऑफ रखना है। तो यहाँ पे ये एक नया चेंज जो है एप्पल लेके आया है नोटिफिकेशन टैब में और उसका आइकन भी अपडेट किया है। दोस्तों ये वाला अपडेट जब आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके आईफोन का एयर ड्रॉप जो है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो चुका होगा, लेकिन यहाँ पे फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। एयर ड्रॉप में जाके जो है आप इसको ऑन कर लीजिए एवरीवन या आपके कॉन्टैक्ट्स ओनली, जिस पे भी आप रखते हैं उस पर रख लीजिए, सब सही हो जाएगा आपका। अगली चीज़ जो इस वाले अपडेट में चेंज हुई है दोस्तों वो है लॉक स्क्रीन पे Camera आइकन। अगर आप Camera आइकन को गौर से देखेंगे तो वहाँ पे एक छोटा सा होल भी आपको नजर आएगा, जो कि बेटा 2 के अंदर या फिर iOS 14 के अंदर आपको देखने नहीं मिलता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पे बेटा 3 बेटा 2 जो आप बोलेंगे वो चल रहा है। यहाँ पे पुराना Camera आइकन ये था, ये बेटा 3 है वैसे पब्लिक बेटा 3, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नया Camera आइकन जो है आपको देखने मिलता है। अगला जो चेंज यहाँ पे आया है दोस्तों वो आया है मैगसेफ बैटरी पैक से रिलेटेड। iOS 15 के बेटा के अंदर मैगसेफ बैटरी पैक को जो है as a MagSafe battery pack Apple की ओरिजिनल एक्सेसरी वो डिटेक्ट नहीं करता, चार्जिंग तो हो रही थी आईफोन की, तो यहाँ पे ये चीज़ भी अपडेट होगी। अब मेरा मैगसेफ बैटरी पैक जो है वो रास्ते में आने वाला है, तो मोस्ट प्रोबेबली कल आपको जो है उसकी वीडियो देखने मिलने वाली है, उसमें ये चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा। तो जब आप उसको यहाँ पे कनेक्ट करेंगे तो ये जो आपका बैटरी विजिट है यहाँ पे वो मैगसेफ बैटरी पैक के तौर पर जो है डिटेक्ट किया जाएगा और यहाँ पे उसकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलेगी इस वाले अपडेट में। अगला जो चेंज आया दोस्तों आया विजिट्स के अंदर। विजिट्स के अंदर स्मार्ट स्टैक का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इसको अब जब आप एडिट करेंगे, एडिट स्टैक करके, तो यहाँ पे आपको ये स्मार्ट रोटेट का ऑप्शन तो मिलता ही है, पिछले बेटास में भी था, लेकिन इसमें एक नया एनिमेशन भी आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप इस पर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे नया एनिमेशन जो है वो देखने मिलता है। तो ये जो है आपके हैबिट्स के मुताबिक ये आपका विजिट का स्टैक जो है उसको रोटेट करते रहेगा और सिमिलर आपको यहाँ पे भी एक नया एनिमेशन जो है वो देखने मिलता है विजिट सजेशन ऑन ऑफ करने में, तो ये भी अच्छा लगता है। अगला जो नया फीचर यहाँ पे आया है दोस्तों वो आया है I message के अंदर। I message के अंदर कोई भी आपका कॉन्टैक्ट जो है ओपन कर लीजिए, कॉन्टैक्ट की एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो है उसमें चले जाइए। पीछे वाला मैसेज आपको नहीं दिखाना चाहता, लेकिन यहाँ पे जैसे यहाँ पे डैड वाला कॉन्टैक्ट है तो इसमें मैं चला गया, तो यहाँ पे शेयर फोकस स्टेटस का ऑप्शन आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे आपका जो भी फोकस स्टेटस रहेगा, क्या आप शेयर करना चाहते हैं अपने फादर के साथ या आपके जो भी कॉन्टैक्ट है I message पे, तो यहाँ से उसको सेट कर सकते हैं। अगर आप बिजी है, अगर आप गेमिंग मोड में है, जो भी फोकस पे आप है, तो यहाँ से जो है उनको शेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इंडिविजुअली आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा टच है, क्योंकि अगर आपके डैड है आपको कॉल करे आप उठा नहीं रहे और गेमिंग मोड में आपका फ़ोन है, तो उस टाइम पे आपके डैड को पता चल जाएगा कि आप गेम खेल रहे हैं इसलिए फ़ोन नहीं उठा रहे, तो चुपचाप जाके इसको जो है ऑफ कर दीजिए, उनको पता नहीं लगेगा। अगला जो चेंज आया दोस्तों वो भी फोकस मोड से रिलेटेड आया। फोकस मोड के अंदर जो कंट्रोल सेंटर से हम फोकस को यूज़ करते हैं, वहाँ पे जो भी फोकस मोड में हम जाते हैं उसका आइकन जो है वो रिटेन होता है। सपोज हम जाते हैं गेमिंग फोकस मोड में और गेमिंग वाले को ऑफ कर देंगे, तब भी वो जो है लास्ट फोकस मोड यूज जो होगा उस पर रहेगा, ताकि आप क्विकली टैप करके उसको ऑन या ऑफ कर दे। अगर आपको किसी और फोकस मोड में जाना है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, पहले ऐसा नहीं होता था। अब अगला जो चेंज आया है दोस्तों वो आया है माइंडफुलनेस में। माइंडफुलनेस कहाँ पे है? सेटिंग्स में आप चले जाएंगे, फोकस में जाएंगे तो यहाँ पे एक नया फोकस पिछली बार एप्पल ने ऐड किया था पिछले बेटा में, जो है माइंडफुलनेस। अब ये माइंडफुलनेस जो है ये भी जो है एक अच्छा फोकस है, इसके बारे में आप इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं अपने फ़ोन में देख के। तो यहाँ पे जो है अगर आप माइंडफुलनेस के अंदर जाते हो तो टर्न ऑन ऑटोमेटिकली का भी आपको ऑप्शन देखने मिलता है। इसी के साथ जो है एड शेड्यूल एंड ऑटोमेशन का भी ऑप्शन देखने मिलता है, जो कि इसके अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा स्मार्ट एक्टिवेशन, जो पिछले वाले अपडेट के अंदर बाहर हुआ करता था, अब अंदर है। तो यहाँ पे अगर आप स्मार्ट एक्टिवेट करना चाहते हैं अपने माइंडफुलनेस को, तो ऑटोमेटिकली जो है ये ऑन हो जाएगा और आपको फोकस करने में हेल्प करेगा। अगर आपने नहीं देखा कि फोकस क्या चीज़ है iOS 15 का, तो आई बटन पे जो वीडियो है ऊपर वो देख लेना। ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि ये फोकस क्या चीज़ है और गेमिंग मोड वगैरह इसके अंदर क्या कुछ दिया है एप्पल ने। अब अगले जो सेट ऑफ चेंजेस है दोस्तों वो आए हैं सफारी के अंदर। पहला चेंज क्या है, लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि अगर आप इस तरीके से लैंडस्केप मोड में रखते हैं सफारी को तो ऊपर ही आपको जो है यहाँ पे रिफ्रेश का बटन देखने मिलता है। लेकिन अब जो है एप्पल ने यहाँ पे जो बॉटम का एड्रेस बार है वहाँ पे रिफ्रेश का बटन दिया है, तो पुल डाउन करके भी आप रिफ्रेश कर सकते हो या चाहे तो यहाँ से भी आप रिफ्रेश कर सकते हैं। एड्रेस बार को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे जो है ऑप्शंस देखने मिलते हैं, जैसे यहाँ पे शो रीडर मोड है, जैसे मैंने आपको बताया, तो यहाँ पे रीडर मोड में आप डायरेक्टली जा सकते हो और टैप करके वापस आप रेगुलर मोड में आ सकते हो। और इसी के साथ आपको एडिशनल जो ऑप्शंस है वो यहाँ पे देखने मिल जाते हैं इसको लॉन्ग प्रेस करके। अगला जो चेंज आया दोस्तों इसके अंदर वो आया है कंट्रोल सेंटर में। कंट्रोल सेंटर में जो नोट्स का आइकन है वो अब जो है अपडेट हो गया है और इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शंस जो है देखने मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये नया आइकन जो है नोट्स के लिए आया है। अब एक नजर डालते हैं दोस्तों iPadOS पे, क्योंकि ये भी आया है और इसके बाद मैं आपको iOS की फिर से इन्फॉर्मेशन दूंगा कि battery life कैसी है, परफॉर्मेंस कैसा है, बेंचमार्क कैसे है, तो उसके लिए वेट कीजिए थोड़ा, या फिर आप टाइमलाइन पे जो आपको चैप्टर्स देखने मिलते हैं उससे आप आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे iPadOS आया था तकरीबन 1 GB का मेरे iPad Air 4 पे, और सिमिलर रहेगा बाकी iPads के लिए भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपडेट से पहले जो है 28.68 GB था और अपडेट के बाद ये 32.32 GB हो गया। तो यहाँ पे जो है अपडेट के बाद अवेलेबल फ्री स्पेस काफ़ी हद तक बढ़ गया है। पहला फीचर यहाँ पे जो एप्पल लेके आया है उसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में, सेटिंग में जाना पड़ेगा जनरल में, और जनरल में जाने के पहले मैं यहाँ पे जो है डार्क मोड ऑन कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से दिखाई दे। यहाँ पे सेटिंग जनरल, जनरल के अंदर आपको मिलता है एयरप्लेन हैंड ऑफ। अब एयरप्लेन हैंड ऑफ में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको कोई नया फीचर तो नजर नहीं आ रहा, लेकिन हैंड ऑफ को एक बार ऑफ कीजिए और एक बार ऑन कीजिए तो यहाँ पे कर्सर एंड कीबोर्ड लिखा आएगा। अभी कर्सर एंड कीबोर्ड क्या है, जो नया मैक OS आया है जो अभी बेटा वर्जन में फिलहाल, उसके अंदर और iPad OS के अंदर जो है ये फंक्शनैलिटी दिया हुआ है कि आप इसका कीबोर्ड और इसका कर्सर जो है अक्रॉस ऑल मैक्स या फिर आपके आईपैड्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं आपके iCloud account की मदद से। तो यहाँ पे सेम iCloud account रहेगा आपके मैक पे, आपके iPad पे, तो विदाउट आपको मैनुअली जाके कनेक्ट किए आप जो है कर्सर और कीबोर्ड यानी कि माउस और कीबोर्ड जो है मैक पे भी यूज़ कर सकते हैं, iPad पे भी, और यहाँ से इस स्क्रीन से उस स्क्रीन पे और उस स्क्रीन से इस स्क्रीन पे जा सकते हैं। यहाँ पे iPad OS ही चलेगा, वहाँ पे मैक OS ही चलेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि साइड कार से कैसे अलग है, तो साइड कार में यहाँ पे जो है मैक OS का ही सेकंड स्क्रीन आया था, ऐसा अभी नहीं होगा। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त फीचर है, आगे आने वाले दिनों में हमको ये फीचर यूज़ करने के लिए भी मिलेगा। अगला जो चेंज आया है दोस्तों वो आया है सफारी के अंदर। iPad में भी सफारी के अंदर जो है काफ़ी सारे चेंजेस एप्पल ने किया, और यहाँ पे आप देखेंगे तो सफारी का लुक जो है काफ़ी हद तक अलग है।
पहले के मुकाबले। यहाँ पे जो है काफ़ी हद तक macOS जैसा आपको लुक देखने मिलता है, टैब्स वगैरह आप ओपन कर सकते हैं। तो जो लोगों को पहले वाला लुक पसंद नहीं था उन लोगों के लिए ये वाला लुक जो है एप्पल लेके आया। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें वैसी मिल जाएंगी जैसे iOS में है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा और बड़े टाइप का और ज़्यादा ऑप्शंस वाला आपको सफारी ब्राउज़र देखने मिलता है। अगर आपको वही पुरानी सेटिंग्स चाहिए तो वो भी आप कर सकते हो, आप सेटिंग में चले जाइए और यहाँ पे सफारी ब्राउज़र जो है आप ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो टैब्स का ऑप्शन मिलता है आपको, कॉम्पैक्ट टैब बार या फिर सेपरेट टैब बार, दो ऑप्शन मिलते हैं। तो कॉम्पैक्ट करेंगे तो यहाँ पे अगेन जो है वो कॉम्पैक्ट वाला टैब बार आ जाएगा। अगर आपको वो पसंद नहीं है तो आपको ये macOS style का सेपरेट टैब बार यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके डिफरेंस आपको साफ तौर पे नजर आ रहा है और यूज़ करने में ईजी भी है। अगला जो चेंज यहाँ पे आया है दोस्तों वो आया है पॉडकास्ट के लिए काफ़ी बड़ा विजिट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बहुत बड़ा विजिट है जो पॉडकास्ट के लिए, अगर आप सुनते हैं पॉडकास्ट तो यहाँ पे ये विजिट का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, पॉडकास्ट के बहुत बड़े शौकीन हैं तो। अगला जो चेंज आया है दोस्तों वो आया है क्विक नोट में। तो क्विक नोट का मैं पहले बता चुका हूँ कि अब जो है एप्पल पेंसिल के बिना भी ये चीज़ चलती है और यहाँ पे कपल ऑफ न्यू ऑप्शंस आपको देखने मिलते हैं जो कि पहले नहीं थे। तो यहाँ पे आप ये सब चीज़ें कर सकते हैं, यहाँ से आप क्विक नोट जो है मैनेज वगैरह आपकी कर सकते हैं। तो ये चीज़ जो है यहाँ पे नई आई है। और इसी के साथ दोस्तों क्विक नोट के अंदर एप्पल ने एक नया स्प्लैश स्क्रीन भी दिया था, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जब पहली बार आप क्विक नोट ओपन करेंगे तो ये स्प्लैश स्क्रीन जो है आपको देखने मिलेगा, जहाँ पे गेट स्टार्टेड करके आप उसके फीचर्स वगैरह के बारे में और जानकारी हासिल कर सकते हैं। अब iOS 15 beta 4 भी एक बेटा वर्जन है, इसलिए यहाँ पे मल्टीपल आपको नोन इश्यूज रहेंगे। एप्पल ने बहुत सारे यहाँ पे फिक्स किया है, लेकिन बहुत सारे नोन इश्यूज जो है अभी भी है जो एप्पल ने फिक्स करना अभी यहाँ पे बाकी है। तो यहाँ पे जो चीज़ रिजॉल्व हुई है वो रिजॉल्व में लिखी हुई है और यहाँ पे जो नोन इश्यूज अभी भी है वो अभी भी यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे। लेकिन जो general day to day use के अंदर आपको इतना जो है प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन छोटे मोटे इश्यूज आज भी है जो कि यहाँ पे एप्पल के रिलीज नोट्स में आपको देखने मिलते हैं। तो जैसे जैसे iOS 15 के स्टेबल वर्जन की तरफ हम बढ़ते जाएंगे ये जो है इश्यूज एक एक करके यहाँ पे सॉल्व होते जाएंगे, इसलिए इसको बेटा वर्जन कहा जाता है। अब यहाँ पे अगली चीज़ अगर मैं बताऊं आपको दोस्तों, क्योंकि नया Modem Firmware आया है तो नेटवर्क रिसेप्शन परफॉर्मेंस वगैरह में जो है आपको इंप्रूवमेंट देखने मिलना चाहिए। कभी कभी खराब भी हो सकता है, लेकिन इस बार जो है मुझे लग रहा है कि इंप्रूवमेंट है, क्योंकि इसको मैंने कल रात में अपडेट कर लिया था, तब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। वाईफाई, ब्लूटूथ, मोबाइल डेटा, हर चीज़ जो है सही तरीके से काम कर रही है। यहाँ पे नेटवर्क भी आप देख सकते हो, ऑफिस के अंदर जहाँ पे नेटवर्क कम आता है वहाँ पे भी अभी 2 बार मिल रहा है, तो ये अच्छी चीज़ है। स्टेबल वर्जन पे दिखाया मैंने आपको नेटवर्क कितना आता है, तो यहाँ पे बेटा वर्जन में भी उतना ही आ रहा था, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। जनरल परफॉर्मेंस की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जनरल परफॉर्मेंस रियली नाइस, आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करेंगे अच्छे से खुल जाता है। मैंने आज दिन भर में सारे ये ट्रेडिंग एप्लीकेशन, जीरोधा वगैरह जो भी मैं यूज़ करता हूँ सब यूज़ करके देखा है, बैंकिंग एप्लीकेशन भी यूज़ करके देखा है, यहाँ पे मुझे जो है कोई दिक्कत नहीं आई। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई दिक्कत आ रही है, ठीक से कोई एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा है, तो क्या करना है, आपको ऐप स्टोर में चले जाना है। ऐप स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे आपके ये आइकन पे क्लिक करना है, स्वाइप डाउन करना है। यहाँ पे जितने भी अपडेट्स है आपके सामने होंगे, ये सारे अपडेट्स को जो है आप अपडेट ऑल करके अपडेट कर लीजिए, ये सब अपडेट हो जाएगा और उसके बाद जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि एप्लीकेशन डेवलपर्स भी तो अपडेट पुश करते रहते हैं, वो भी आपको करना जरूरी है। अगली चीज़ है दोस्तों बेंचमार्क्स। यहाँ पे बेंचमार्क परफॉर्मेंस आपको बताता हूँ, तो यहाँ पे हिस्ट्री में लेके चला जाता हूँ। सबसे पहले CPU score जो है वो कंपेयर करके देख लेंगे आज है 28 जुलाई, तो 28 जुलाई के पहले जो है अपडेट आया था वो 15 जुलाई को आया था, तो 1600 और 4110 जो है ये स्कोर था मेरे 12 प्रो मैक्स का, और अभी है 1602 और 4164। तो यहाँ पे स्लाइटली बढ़ाई है, लेकिन 19-20 का फ़र्क है। लेकिन अच्छा ये है कि यहाँ पे कम नहीं हुआ है CPU score. और वही अगर हम देखते हैं GPU score या फिर हम देखते हैं कंप्यूटेशनल बेंचमार्क स्कोर, तो 15 जुलाई का था 9512 और इस बार का हो गया 9336। तो यहाँ पे घट गया, अच्छा खासा 200 पॉइंट से घट गया है। तो हो सकता है गेमिंग में आपको दिक्कत आए, लेकिन ये कभी कभी जो है फ़ोन के हीट होने पे भी कम ज़्यादा होता है, तो थ्रॉटलिंग हो जाती है वहाँ पे, इसकी वजह से थोड़ा स्कोर कम भी आता है। अब यहाँ पे दोस्तों battery life के बारे में बताना बहुत अर्ली है, क्योंकि battery life भी जो है ये सेटल होती है जैसे जैसे OS आप यूज़ करते रहेंगे। तो पहले दिन में कभी भी अच्छी battery life आपको निकाल के नहीं देगा आपका Phone. लास्ट चार्ज मैंने किया था दोपहर के 1:21 को 97% पे, और उसके बाद अभी जो है शाम के 6:16 हो रहे हैं, यानी कि तकरीबन 6 घंटे बीत गए हैं या 5 घंटे बीत गए, और मेरी बैटरी जो है वो 69% पे आ गई है, यानी कि 30% से 79, 89, 99, 30% से थोड़ा कम जो है बैटरी ड्रॉप हुई है। तो यहाँ पे इसको आप अच्छा बोले या बुरा बोले ये आपकी मर्जी है, लेकिन मेरे हिसाब से जो है इसको मैं 2-3 दिन और देना चाहता हूँ सेटल होने के लिए, ताकि मैं इसकी battery life के बारे में एक फॉलो वीडियो के जरिए से आपको ज़रूर बताऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो चीज़ें हैं मैंने इस्तेमाल किया है वो यहाँ पे आपको नज़र आ रही है कि कौन से कौन से एप्लीकेशन को मैंने कितनी कितनी देर इस्तेमाल किया है, Phone कॉल जो है यहाँ पे मैंने कितनी देर किया है, सब आपके सामने है। अब यहाँ पे दोस्तों मुद्दे की बात यह है कि iOS 15 beta 4 जो भी फीचर्स है सब देख लिया, चेंजेस आपने देख लिए, इसको आपको इंस्टॉल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर बेटा 3 पे हो, बेटा 2 पे हो, बेटा 1 पे हो, ज़रूर जाके जो है iOS 15 का डेवलपर बेटा 4 जो है आपको इंस्टॉल करना चाहिए, चाहे पब्लिक हो चाहे डेवलपर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों जो है सेम सॉफ्टवेयर है। अगर आप iOS 14 पे हो तो 14 के अंदर 14.7.1 आया, वो भी अच्छा सॉफ्टवेयर है, लेकिन आपको ये नए फीचर जो है देखने नहीं मिलेंगे। तो अगर आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है ये वाला तो कर सकते हैं, नहीं करना है तो iOS 14 पे भी रह सकते हैं, जब स्टेबल वर्जन आएगा तब iOS 15 पे आप जा सकते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में दोस्तों मैंने जिस सॉफ्टवेयर के बारे में बताया था, उसके ऑफर के बारे में बताया था, उसको चेकआउट जरूर कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.